है और आपसे मेरा भीवी एक्सपासवान और आप देखें हैं फाइर फिर्फिटिण आज हम जानेगे कि हम अपने हाथों को घर पर ही स्ट्रॉंग कैसे कर सकते हैं आप देख सकते हैं यह पुराना बुक है आपके घर पर भी कोई ना कोई पुरानी बुक जरूर होगी जिसे अभी आप नहीं पढ़ रहे हैं जो बहुत जल्द ही आप फिकने वाले हैं तो ऐसा कोई भी बुक आप ले ले और उसे लेने के बाद आप देख सकते हैं कि उसके में एक रस्ती को कोई भी फीता वगेरा आप डाल सकते हैं ताकि आप उसे टांग सकें तो ऐसा करने के बाद आप इसे घर में कहीं भी दिवाल पर टांग दे अब आपका पंच प्रेक्टिस करने के लिए एक अच्छा सा घर पर ही पंचिंग बैग रेडी है आप हर रोज सबस्क्राइब टांग अभी घर पर इसमय पर पंच करेंगे तो आपके जो हाथ है आपका जो नकल से वह काफी स्ट्रॉम और आपके हाथों की ताके भी बढ़ जाएगी तो इस तरीके से लड़ाकर आप इस तरीके से पंच हारा है को एक भरबार प्रेक्टिस कर रहें हम इसको continue करने की कोशिस करें जितना हो सकता है उतना ज्यादा पंच लागातार आप सिर्फ पंच ही नहीं आप खुले हाथों से भी एल्बो आप अपने हाथों के कई पार्ट्स को ट्रेन कर सकते हैं घर पर ही वो भी आपका बनाया हुआ पंच बेक के साथ यह आपका पंच बेक आप नकल से कर सकते हैं अटक नकल को TD कर सकते हैं एल्बोग को हाथ खोल कर पाम यह जितने भी तरीके हैं उससे आपके जो पूरा हाथ है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉंग हो जायेगा आप अगर किसी को भी हीट करते हैं तो उसको काफी ज्यादा चोट लगेगा और आपका जो हड़ी है वह पहले से ज्यादा और कई ज्यादा भारी हो जाएगा प्लस बहुत ज्यादा मजबूत भी हो जाएगा तो यह थे घर पर आपके लिए ट्रेनिंग करने का तरीका मैंने आपको पहले ही कहा था कि आपको ज्यादा कुछ करने की जुरत नहीं है बस एक पुराना बुक आपका पंचिन वेग रेडी आपके दोनों हाथ स्ट्रॉंग हो जाएंगे जातर यह जो हम पंच कर रहे हैं यह लड़किया कर सकती है घर पर अगर कोई भी कहीं नहीं जा पा रही है या फिर उसके पास एकुपमेंट की कमी है तो आप घर पर एक पुराना बुक इस तरीके से रेडी कर लें और घर पर पंच करें यकीन करें इसको करने से आपके हाथों की जो तागत है वो बहुत ही जादा बढ़ जाएगी और आप खुद पर इत इतने स्ट्रोंग होगे कि जुरत पढ़ने पर आप अपनी सुरक्षा कर पाएंगे और सामने वाले को चोड पहुंचा पाएंगे तो आज के लिए इतना ही इसके बाद हम फिर मिलेंगे एक और ऐसे धमाकेदार वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू वेरी माच इस सब्सक्राइगा और आप हमारा एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे तो इसी तरीके से फारफिनर्स को सपोर्ट करते रही है क्योंकि यह सॉलिड है